Hello दोस्तों, क्रोशे क्राफ्ट की दुनिया में welcome. आज के इस वीडियो में हम क्रोशे से एक कवर बनाना सीखेंगे और इस कवर को आप बहुत चीज़ों में यूज़ कर सकते हैं, मोबाइल कवर, tablet cover या Kindle कवर। तो यहाँ तो फिलहाल मैंने यहाँ सेम पैटर्न को एक Tablet के लिए भी यूज़ किया है और एक Kindle के लिए भी। आप मोबाइल के लिए भी सेम पैटर्न यूज़ कर सकते हैं। और इसको मैंने 2-3 तरीकों से स्टाइल करने की कोशिश की है। बेसिक पैटर्न ये जो कवर का है ये सेम ही है, साथ ही में आप इस तरह से इसको डिज़ाइन कर सकते हैं। और अगर आपको ये नहीं चाहिए तो अगर आप इसको से रिवर्स करेंगे तो ये है हमारा बेसिक पैटर्न। ये पूरा हाफ डबल क्रोशे से बना है, इस तरह से ये दिखेगा। देखिए ये है हमारा पैटर्न। इसको हम इस तरह से, आप चाहे तो आपको ये चाहे तो आप इसको प्लेन ऐसे हाफ डबल क्रोशे का एक कवर बना सकते हैं। उसके अलावा आप चाहे तो कोई आपके पास कोई एप्लिक पड़ा है या तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैंने मेरे चैनल में कोस्टर का एक ये किया था, ट्यूटोरियल किया था, उसका लिंक मैं ऊपर डिस्क्रिप्शन बॉक्स, सॉरी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन दोनों में दे दूंगी। तो वो मेरा बहुत फेवरेट कोस्टर है, तो उसको मैंने यूज़ किया है थोड़ा उसका लुक एनहांस करने के लिए। तो आप इसको इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। देखिए दोनों तरीकों से आप इसको यूज़ कर सकते हैं और इस तरह से ये दिखेगा। और इसके अलावा मैंने सेम एक यही पैटर्न को किया था, तो यहाँ तो मैंने मरून और क्रीम में किया है। यहाँ मैंने एक फ्लावर और लीफ का एक एप्लिक यूज़ किया है। और क्योंकि मुझे ये एप्लिक इटसेल्फ बहुत ब्यूटीफुल लगता है, इसीलिए मैंने क्या किया है, इस पूरे कवर को बहुत ही प्लेन रखा है। यहाँ मैंने कलर भी चेंज नहीं किया है, तो ये बहुत टाइट में बैठता है, तो इसीलिए मैंने यहाँ बटन भी नहीं यूज़ किया है। ये बहुत ही टाइट में फिट हो जाता है। तो आप इस कवर को किसी भी तरह से स्टाइल कर सकते हैं, नहीं तो पूरा का पूरा प्लेन ही छोड़ दीजिए। तो हम इसे देखेंगे। और इसको बनाने के लिए यहाँ तो मैंने 5 mm का हुक यूज़ किया है और साथ ही में मैंने इस तरह का 8 प्लाई का अक्राइलिक यार्न है। मैं कहूँगी कि अगर आप इस तरह के Tablet या फ़ोन में यूज़ करेंगे तो थोड़ा मोटा वाला यार्न ले लीजिए। अगर आप 4 प्लाई का यूज़ कर रहे हैं तो अगर हो सके तो 2 यार्न को एक साथ पकड़ कर कर लीजिए, क्योंकि थोड़ा मोटा होने से इसको थोड़ा और प्रोटेक्शन मिल जाएगा, ये बहुत कुशन का इफेक्ट भी करेगा। तो इसलिए मैंने यहाँ 8 प्लाई यूज़ किया है और 5 mm का हुक यूज़ किया है। तो ये बहुत ही सेफ हो जाएगा, अगर हाथ से नीचे गिर जाएगा तो भी आपके स्क्रीन को कोई डैमेज नहीं होगा। तो ये इसके लिए यूज़ किया है। इसमें बनाए गए जो भी पैटर्न्स है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छोड़ूंगी। ये लीफ मेरा नेक्स्ट ट्यूटोरियल होगा, अभी तक चैनल में नहीं किया है, तो हो जाने के बाद उसका भी मैं लिंक अपडेट कर दूंगी। अब देखते हैं इसे कैसे बनाएंगे। तो इसे हम पहले एक स्लिप not से स्टार्ट करेंगे।
तो यहाँ मैं एक स्लिप not बना देती हूँ और उसके बाद आपको चेन स्टिचेस बनाने हैं। Make a slip knot and then make chain stitches. तो चेन स्टिच नहीं आता है तो देख लीजिए इस तरह से 1 2 3 4 ऐसे आपको चेन स्टिच बनाने हैं। जिस अगर आप Tablet, Kindle या फोन जिसके लिए बना रहे हैं तो वो चेन स्टिच आपका इसके पूरे विड्थ में कवर होना चाहिए। तो मैं इसका चेन स्टिच बनाती हूँ। तो यहाँ मैंने थोड़े चेन स्टिचेस बना दिए हैं और आपको फर्स्ट और लास्ट जो स्टिच है उसको आपको स्लिप स्टिच करना है। तो इस तरह से आप फर्स्ट में अपने स्टिच को ले लीजिए और फिर यहाँ स्लिप स्टिच बना दीजिए इस तरह से। देखिए इस तरह से बनाया है। और अब आप अपने इंस्ट्रूमेंट्स के लिए भी बना रहे हैं उसको आपको डाल के देखना है। देखिए करेक्टली फिट होगा। आप बहुत लूज मत बनाइए, थोड़ा सा टाइट रखिए, क्योंकि जब भी आप यूज करेंगे तो स्टिचेस लूज होने शुरू होंगे। तो इसको आप थोड़ा सा टाइट में बनाइए। Please make the stitches a little tight so that when you use it regularly after some time the stitches will become loose. So initially you make it very tight. तो यहाँ चेन स्टिच है। अब इसके बाद हम फर्स्ट रो में चलेंगे। तो यहाँ हमने स्लिप स्टिच किया था। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको चेन 1 बनाना है और इसको हम हमेशा टर्निंग चेन की तरह काउंट करेंगे। अब नेक्स्ट राउंड जाने के लिए जो पहला स्टिच है, फर्स्ट स्टिच में आपको एक हाफ डबल क्रोशे करना है। तो हाफ डबल क्रोशे के लिए यार्न ओवर कर लीजिए और जो पहला स्टिच है वही आपको एक हाफ डबल क्रोशे बनाना है। तो इस तरह से हम हाफ डबल क्रोशे बनाएंगे। आप नेक्स्ट स्टिच में आ जाइए, यहाँ फिर से हम एक हाफ डबल क्रोशे बनाएंगे। तो यार्न ओवर कर लिया, स्टिच में जाइए और फिर यहाँ हम एक हाफ डबल क्रोशे बनाएंगे इस तरह से। अब नेक्स्ट में आ जाइए, फिर से यहाँ हाफ डबल क्रोशे कर लीजिए। तो इस तरह आपको हर एक स्टिच में एक हाफ डबल क्रोशे बनाना है, यहाँ से लेके यहाँ तक फुल एक राउंड हाफ डबल क्रोशे। तो देखिए मैं यहाँ लास्ट स्टिच में आ गई हूँ, तो वहां भी मैं हाफ डबल क्रोशे ही बनाऊंगी। हाफ डबल क्रोशे के लिए देखिए यार्न ओवर और ये लास्ट स्टिच था उसमें आपको इसको इंसर्ट करना है, इसको लेना है। अब तीन है, यार्न ओवर करके तीनों लूप में से इस तरह से आपको लास्ट हाफ डबल क्रोशे मैं फिनिश करूंगी। ठीक है, अब इसके बाद जो हमारा पहला हाफ डबल क्रोशे था उसमें हम स्लिप स्टिच करेंगे। अगर आप देखेंगे यहाँ एक चेन है, ये हमारा टर्निंग चेन था जो हमने चेन 1 बनाया था, तो इसमें नहीं डालना है। जहां आपका पहला हाफ डबल क्रोशे है उसी में आपको स्लिप स्टिच करना है।
तो हम पहले स्टिच में एक स्लिप स्टिच से, ये है मेरा पहला half double crochet, put the slip stitch in the first half double crochet and finish this round. इस तरह से हम इस राउंड को फिनिश करेंगे। ठीक है, अब इसके बाद सेम प्रोसेस को हमें रिपीट करना है। हमें हर राउंड में हाफ डबल क्रोशे बनाते जाना है। तो इसके बाद सेम प्रोसेस को रिपीट करना है, हर एक चेन के ऊपर एक हाफ डबल क्रोशे बनाना है। You just have to make one half double crochet on each of the stitches. ठीक है, तो इसके लिए हम चेन 1 बनाएंगे। ठीक है, और जो जहां हमने हमारा पहला हाफ डबल क्रोशे था उसमें हम फिर से एक हाफ डबल क्रोशे करेंगे। तो यहाँ है हमारा पहला हाफ डबल क्रोशे का स्टिच, इसमें डालेंगे, इसे निकालेंगे और यार्न ओवर तीनों लूप में से ले लेंगे। ठीक है, अब इसके बाद नेक्स्ट में जाएंगे, फिर से हाफ डबल क्रोशे बनाएंगे, नेक्स्ट फिर से हाफ डबल क्रोशे। इस तरह से हम इस पैटर्न को रिपीट करेंगे। हर एक स्टिच के ऊपर एक half double crochet, make one half double crochet in every stitch. And इसके साथ ही हम स्टार्टिंग में एक चेन 1 बनाएंगे, उसको हम टर्निंग चेन की तरह काउंट करेंगे। अगर आपको कभी भी कंफ्यूजन हो कहाँ है फर्स्ट चेन या लास्ट चेन, तो आप क्या कर सकते हैं, आप अपने लास्ट चेन में, ये देखिए ये हमारा, या यहाँ तो मैंने थिक यार्न यूज किया है इसीलिए मुझे बहुत अच्छी से दिखाई देता है। ये फर्स्ट स्टिच है और ये चेन 1 है। अगर आपको लास्ट स्टिच कौन सा है उसमें कंफ्यूजन है तो आप क्या कर सकते हैं, उसको मार्क कर सकते हैं ताकि ये रो बहुत ही इवन आ जाए। तो मैं इसको इस राउंड को भी कंप्लीट करती हूँ और एक और राउंड बस दिखा देती हूँ। ठीक है, so I complete this putting one half double crochet in each of the stitches. तो देखिए मैं यहाँ लास्ट स्टिच तक आ गई हूँ। तो लास्ट स्टिच को मैं निकाल दूंगी, स्लिप स्टिच जो स्टिच मार्कर था, और उसमें भी मैं एक हाफ डबल क्रोशे डालूंगी। अगर आपको कंफ्यूजन नहीं है तो नो प्रॉब्लम, आपको कोई स्टिच मार्कर डालने की कोई जरूरत नहीं है। तो यहाँ देखिए ये हमारा चेन 1 था, ये हमारा चेन 1 था और ये हमारा पहला हाफ डबल क्रोशे था। तो इसमें हम जो हमारा पहला हाफ डबल क्रोशे है उसमें हम स्लिप स्टिच लगा देंगे। तो स्लिप स्टिच लगाने के लिए ये लास्ट हाफ डबल क्रोशे बनाने के बाद यहाँ आ जाइए, जो हमारा पहला हाफ डबल क्रोशे था उसमें आप इसको इंसर्ट कर दीजिए। यार्न को आपको इस लूप से और इस लूप से, इस तरह दोनों से निकालना है, ठीक है। अब इसके बाद फिर से चेन 1 और फिर जहां हमने चेन 1 डाला था उसी स्टिच में आपको एक हाफ डबल क्रोशे बनाना है और साथ ही में हर एक में एक एक हाफ डबल क्रोशे बनाते जाना है। अगर आप इसको देख लेंगे तो देखिए फिट हो जाएगा इस तरह से। तो आपको यहाँ से हम स्टार्ट कर रहे हैं तो आपको इसको यहाँ तक, इसको पूरा यहाँ से यहाँ तक कवर करना है। तो इस तरह से हम हाफ डबल क्रोशे के रोज थोड़े बनाएंगे। तो देखिए यहाँ मैंने हाफ डबल क्रोशे के थोड़े रोज कर दिए हैं और ये ऑलमोस्ट कम्प्लीटली फिट आ गया है। तो साथ ही में मैंने लास्ट का जो किया था वो भी हाफ डबल क्रोशे का रो था, बस मैंने लास्ट का दो रो एक मरून कलर को चेंज कर दिया है। आप चाहे तो पूरा एक ही कलर में बना सकते हैं। अगर इसके अलावा आपको चाहिए तो आप इसकी जगह स्ट्राइप्स भी दे सकते हैं। लाइक एवरी 2 रोज आप अगर आप कोई कलर चेंज करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, तो वो स्ट्राइप्ड इफेक्ट देगा। तो इसके बाद फर्स्ट जब आपका ये पूरा हो जाए, हम अब इसका नीचे का जो एंड है उसको सिएंगे। हम इसको क्लोज करेंगे। तो क्लोज करने के लिए मैं यहाँ मरून से क्लोज कर रही हूँ। आप चाहे तो सेम जो क्रीम कलर है उससे भी क्लोज कर सकते हैं। मैं यहाँ ऊपर और नीचे दोनों मरून का थोड़ा सा एक इफेक्ट दे रही हूँ। तो इसके लिए यहाँ मैंने स्लिप not से स्टार्ट किया है और आप किसी भी एक एंड में आ जाइए। आप दोनों साइड को ले लीजिए और दोनों साइड के जो स्टिचेस हैं उन दोनों में से आपको लेना है। तो यहाँ का एक साइड के स्टिच और ये जो पहला स्टिच है उसमें पहले तो मैं इंसर्ट कर लूंगी और उसके बाद मैं स्लिप स्टिच से इसे ज्वाइन करती हूँ। तो यहाँ हम पहले एक स्लिप स्टिच बनाएंगे। इस तरह से हमने एक स्लिप स्टिच बना दिया। उसके बाद आपको एक चेन 1 बनाना है। चेन 1 बनाने के बाद हमें अब यहाँ से यहाँ तक पूरा सिंगल क्रोशे से इसे ज्वाइन करना है। तो उसके लिए जहां हमने स्लिप स्टिच किया था वहां आपको पहला सिंगल क्रोशे डालना है। तो सिंगल क्रोशे डाल दिया। अब नेक्स्ट स्टिच में आ जाइए। ये है हमारा यहाँ का नेक्स्ट स्टिच और उसी तरह आपको इस साइड का भी जो सेकंड स्टिच है उसको लेना है। दोनों में से आपको इंसर्ट करना है और हम स्लिप सिंगल क्रोशे करेंगे। तो सिंगल क्रोशे इस तरह से करेंगे। अब नेक्स्ट स्टिच में आ जाइए।
और यहाँ का जो थर्ड स्टिच है उसमें आ जाइए और सिंगल क्रोशे करेंगे। तो इस तरह से मैं ये जो गैप है इसको पूरा सिंगल क्रोशे से ज्वाइन करती हूँ। तो यहाँ से यहाँ तक मैंने इसको पूरा सिंगल क्रोशे से सी दिया है और ये कुछ इस तरह से दिखता है। अगर आपको ये लुक अच्छा नहीं लगता है तो आप क्या कर सकते हैं, आप इसको इस तरह से देखिए, इसमें तो ऐसे ये थोड़ा उठ के दिखता है, तो आप अगर आप फ्लिप ओवर कर लेंगे, एक मिनट, आप फ्लिप ओवर करेंगे तो वो उठ के नहीं दिखेगा, उसकी जगह आपको इस तरह के कुछ स्टिचेस दिखाई देंगे। तो आप किसी भी इसमें इसको बना सकते हैं। अब इसका थोड़ा मैं कोस्टर कैसे लगाते हैं वो भी बता देती हूँ। आप चाहे तो इस कवर को ऐसे सिंपल रख सकते हैं, कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ आपको एक बटन लगा के एक बटन लूप बनाना है, उस तरह से आप इसे बना सकते हैं। नहीं तो यहाँ मैं थोड़ा सा डिफरेंट कर रही हूँ। यहाँ मैंने मेरे चैनल में एक कोस्टर पहले बनाया था, मुझे एक कोस्टर बहुत अच्छा लगता है, ये फ्लावर का एक कोस्टर है, तो उसको मैं यहाँ रख रही हूँ और साथ ही मैं बटन को मैं यहाँ लगा दूंगी और इसका लूप बनाऊंगी। अगर आपको ये कोस्टर का चाहिए, पैटर्न चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगी, नहीं तो ऊपर आई बटन है उसमें भी आप देख सकते हैं। तो पहले अगर आप ये कोस्टर कर रहे हैं तो कोस्टर बनाने के बाद मैं थोड़ा चेन स्टिचेस बनाऊंगी और इसको कहीं एक जगह पर पहले तो मैं स्लिप स्टिच कर लूंगी किसी एक पेटल के बीच में और थोड़े चेन स्टिचेस बना दूंगी, एक दो। तो यहाँ मैंने थोड़े चेन स्टिचेस बना दिए हैं और साथ ही में मैंने क्या किया है, इसके जो रिवर्स साइड है उसमें मैंने एक बटन भी फिट कर दिया है यहाँ। अब आपको इसको ऐसे रखना है, जहाँ आप इसको प्लेस करना चाहें वहाँ आप प्लेस कर सकते हैं, साइड में या नीचे ऊपर जहाँ भी। मैं इसको ऑलमोस्ट सेंटर में रखने की कोशिश कर रही हूँ। तो ये मेरा प्लेसमेंट है। उसके बाद आप अपने ये जो चेन स्टिच है उसको लेना है और आपको इस बटन के थ्रू आप इसको क्लोज करेंगे और नीचे आ जाइए। तो यहाँ मेरा चेन स्टिच थोड़ा बढ़ गया है तो मैं थोड़ा निकाल देती हूँ, बस ये काफ़ी होगा। और उसके बाद मैं ये जो चेन स्टिच बनाया था उसको मैं स्लिप स्टिच से जॉइन कर दूंगी। तो जॉइन करने के लिए जहाँ मैंने ये लिया था उसी स्लिप स्टिच में इसको डालकर फिनिश कर देती हूँ इस तरह से, और इसको मैं कट कर दूंगी।
तो मुझे लूज एंड सब हाइड करना है तो मैं हाइड कर देती हूँ और ये कुछ इस तरह से दिखेगा। इसको हम स्टिच करेंगे और फिर स्टिच करने के बाद आप चाहे तो इस तरह का भी लुक यूज कर सकते हैं। देखिए इस तरह से भी आप इसको बना सकते हैं। आप चाहे तो इसको इस तरह से भी यूज कर सकते हैं। देखिए यहाँ बटन लूप है और यहाँ तो मैंने कोस्टर फिलहाल रखा है। अगर आप कोस्टर नहीं रखना चाहते हैं तो प्लेन यहाँ आप चेन स्टिच रख लीजिए और बटन से भी इसको बना सकते हैं। तो इस तरह से आप बहुत ही ऑप्शंस में इसे बना सकते हैं। इसके अलावा मैंने यहाँ एक Tablet का भी पैटर्न बनाया था, Tablet के लिए भी बनाया था। देखिए ये सेम प्योर जैसे हमने उसके लिए बनाया था, यहाँ मैंने सब पूरा एक ही मरून कलर किया है। यहाँ बॉर्डर, दोनों बॉर्डर भी मरून ही रखा है, इसमें कोई डिफरेंस नहीं किया क्योंकि मैंने एक एप्लिक बनाया था ये फ्लावर और लीफ का, तो मुझे ये बहुत इसको हाईलाइट करना था, इसीलिए मैंने बाकी सबको बहुत ही प्लेन और सिंपल रखा है। और ये बहुत टाइट है तो आसानी से फिट हो जाएगा, इसीलिए बटन्स भी नहीं रखे हैं। आप इस सेम पैटर्न है, पूरा का पूरा हाफ डबल क्रोशे से बनाया है, सिर्फ मैंने एक छोटा सा एक एप्लिक इसमें बना के रखा है। तो अगर आपको इसका पैटर्न चाहिए तो लीफ, ये ऑलरेडी फ्लावर्स वेरी बहुत ही आसान फ्लावर्स है, ये पहले ही वीडियो इसका मिल जाएगा। अब ये जो लीफ है ये मैं नेक्स्ट बनाऊंगी, तो वो भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी अपडेट कर दूंगी और साथ ही में आई बटन में भी। तो इस तरह से आप चाहे तो सेम आप अपने फोन में भी यूज कर सकते हैं, चाहे तो सेम पैटर्न आप रिपीट भी कर सकते हैं, कोई दो कलर से स्ट्राइप्ड पैटर्न भी बना सकते हैं। तो इस तरह से आप इसको बहुत ही तरीकों से इसको स्टाइल कर सकते हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आप भी इसको ट्राई जरूर करेंगे। अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक और शेयर कर दीजिए। साथ ही में मैंने एक फेसबुक पेज बनाया है तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगी। अगर आप में से किसी ने भी कोई पैटर्न्स बनाए हैं तो मैं उसको देखना चाहूंगी, तो आप उसमें पोस्ट कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए bye, thank you for watching.